Welcome to bpsc maker. आज से bpsc mains का ये श्रृंखला शुरू किया जा रहा है। ये आंसर राइटिंग practice series है, जिसे देखकर आप अपनी तैयारी को बेहतर कर सकते हैं। तो अगर आप घर बैठे रह के bpsc EXAM की तैयारी में लगे हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। और अगर मैं यहाँ पर इस श्रृंखला की बात करूँ तो इस श्रृंखला में जो प्रश्न आपको दिए जाएंगे उसका आंसर सहित विश्लेषण भी किया जाएगा। तो आपको मैं यहाँ थोड़ी सी जानकारी ये दे दूँ कि प्रश्न सबसे पहले आपको मिलेगा, एक दिन पहले आपको प्रश्न दिया जाएगा हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। वहाँ पर लगभग साढ़े चार हज़ार आदमी ऑलरेडी से ज्वाइन कर चुके हैं। तो आप भी जाइए उस ग्रुप को ज्वाइन कीजिए। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप वहाँ पर क्लिक करके जब मतलब कि ये जो आप देख रहे हैं ये वीडियो, ये इसका क्वेश्चन पहले ही वहाँ पर अपडेट किया गया था। तो क्वेश्चन जब अपडेट किया जाता है तो उस समय जैसे कि मान लीजिए अभी मैं जो प्रश्न है, पहला प्रश्न यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ, यह प्रश्न है कि बिहार में ब्रिटिश विरोधी संघर्ष के बारे में विस्तार में समझाएं और यह किस प्रकार मीर कासिम और अंग्रेजों के बीच मतभेद का कारण बना। तो ये प्रश्न वहाँ पे पहले ही अपडेट किया गया था। तो जब वो प्रश्न वहाँ पर टेलीग्राम ग्रुप पर अपडेट किया जाएगा तो उसके बाद आप इसके बारे में डिटेल में पढ़ेंगे, आपसे जितना भी संभव होगा आप उसे लिखने का प्रयास करेंगे अपने शब्दों में। उसके बाद जब ये चैनल पे वीडियो आएगा तो अपने आंसर के साथ मैच करेंगे, उसके साथ आप देखेंगे कि अपने आंसर में आपने कहाँ गड़बड़ी की है, क्या मतलब पहलू को आपने छोड़ा है, ये सभी चीज़ों का आप मिलान करेंगे तो एक मतलब कि कह सकते हैं कि दोनों के कॉम्बिनेशन से एक, एक आप अच्छा आंसर को तैयार कर सकते हैं, जो कि bpsc mains के लिए काफ़ी ज़्यादा आपके लिए हेल्पफुल होगा। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, ऐसा नहीं कि सिर्फ आप मेरे आंसर के ही भरोसे रहेंगे, आप अपना आंसर लिखेंगे और दोनों में मतलब कंप्रोमाइजेशन करेंगे, कौन सा आपको बेहतर लगा, क्या चीज़ें मैंने आपसे बेहतर लिखी, या फिर मतलब जो भी चीज़ें उसमें देखेंगे आप सभी चीज़ों को मिला के उसका आकलन कर पाएंगे कि मतलब कि कैसे ये आंसर सही तरीके से लिखा जा सकता है। इस बात का ध्यान रखिएगा। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप उसे जरूर ज्वाइन कीजिए। अब आते हैं इस प्रश्न के आंसर की ओर कि इस प्रश्न का आंसर हम किस प्रकार से लिख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए इसका आंसर देख लेते हैं। इस प्रश्न का उत्तर इस प्रकार से लिखा जा सकता है कि भारत के पूर्वी क्षेत्र में ब्रिटिश शासन की स्थापना सत्रह सौ सत्तावन से प्रारंभ होने लगी थी और इसी दौरान पूर्वी भारत के साथ साथ बिहार में भी ब्रिटिश विरोधी संघर्ष की शुरुआत हो चुकी थी। लगभग 150 वर्षों तक यह संघर्ष चला और इस क्रम में सर्वप्रथम क्षेत्रीय शासकों और स्थानीय जमींदारों के द्वारा अंग्रेजों को चुनौती दी गई थी। और ऐसे अनेक घटनाएं सत्रह सौ सत्तावन से लेकर के अठारह सौ सत्तावन के बीच चली और इसके अलावा इस दौरान अनेक जन आंदोलन भी हुआ जिसने ब्रिटिश सत्ता की नींव को चुनौती दिया था। अगर यही प्रश्न आपसे एग्जाम में पूछ लिया जाए तो आंसर की शुरुआत में इसे जरूर शामिल कीजिएगा। आइए आगे बढ़ते हैं और इसे देखते हैं कि यह आंदोलन का क्रम अठारह सौ सत्तावन के बाद भी निरंतर बना रहा, जो कि ब्रिटिश विरोधी संघर्ष स्वतंत्रता की पहली लड़ाई साबित हुई, जिन्हें अनेक विद्वान द्वारा स्वतंत्रता की पहली लड़ाई माना जाता है। हालांकि उन दिनों पूरे देश में राष्ट्रीयता की भावना पूरी तरह से जागृत नहीं थी और अंग्रेज द्वारा छल और बल का प्रयोग कर सत्ता हथिया लिया जाता था, जिसके विरोध, जिसके प्रति विरोध और विद्रोह की भावना भी उभरने लगती थी। और इसमें सबसे पहले शासक वर्ग, फिर आम लोगों ने अंग्रेजों के विरुद्ध संघर्ष छेड़ा।
और पूर्व राष्ट्रीयता के इस चरण में अंग्रेजों के विरुद्ध भारतीयों द्वारा जो संघर्ष हुआ था उसे दो चरणों में विभाजित किया जा सकता है। पहला है शासक वर्ग का विरोध और जन आंदोलन का विरोध। इस तरह से आप अपने आंसर को अच्छे तरीके से लिख सकते हैं। तो आप इन सभी चीज़ों को ध्यान रखिए। जो ब्रिटिश विरोधी संघर्ष था ये पूर्वी भारत में ही सर्वप्रथम मतलब कि मतलब प्रचलन में आया था। ये मतलब राष्ट्रीयता की भावना जो थी ये बिहार समेत पूर्वी मतलब कि भारत में जितने भी राज्य थे, जैसे कि बंगाल हो गया, इन सभी राज्यों में मतलब कि कह सकते हैं कि राष्ट्रीयता की भावना धीरे धीरे जागृत होती गई और अंग्रेज़ों के विरोध में मतलब कि जो भी चीज़ें यहाँ पे गलत हो रही थी उन सभी का विरोध किया गया। भारतीयों के हित में जो भी चीज़ें गलत हो रही थी उन सभी चीज़ों का विरोध किया गया और ये एक तरह से धीरे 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 जाते ये स्वतंत्रता की लड़ाई सिद्ध हुई और यही आगे चलकर भारत को आज़ादी दिलाने में कारगर सिद्ध हुआ। तो ये सभी चीज़ आप अच्छे तरीके से जब आप पढ़ेंगे तो आंसर लिखने में आपको काफ़ी ज़्यादा आसानी होगी। इन सभी चीज़ों को आप ध्यान रखिएगा जो भी चीज़ें मैं यहाँ पे बोल रहा हूँ। तो अंग्रेज़ों के विरुद्ध संघर्ष छेड़ने में जो मतलब कि पहले शासक वर्ग द्वारा ये हुआ और उसके बाद जन आंदोलन ने भी इसमें भाग लिया, मतलब आम जन के द्वारा भी इसमें भाग लिया गया, ये ध्यान रखिएगा। और फिर आगे है कि बिहार क्षेत्र ने इन दोनों ही चरणों के संघर्षों में अग्रणी भूमिका निभाई और इसके पश्चात आज़ादी की लड़ाई का तीसरा महत्वपूर्ण चरण राष्ट्रीय आंदोलन के रूप में प्रस्तुत हुआ, जो कि 18वीं शताब्दी के उत्तरार्ध से देश में राष्ट्रीय चेतना जागृत होने में कारगर सिद्ध हुआ। इस दौरान एक तरफ ब्रिटिश सत्ता के विरुद्ध असंतोष था तो दूसरी तरफ पाश्चात्य राजनीतिक दर्शन का प्रभाव। इस दौरान ब्रिटिश सत्ता का विरोध केवल स्थानीय एवं क्षेत्रीय असंतोष के कारण ही नहीं किया गया, बल्कि इस संघर्ष का लक्ष्य एक नई व्यवस्था का निर्माण करना था और इसका विस्तार देशव्यापी था। और इसमें रजवाड़ों और जमींदारों से अधिक नगरीय मध्यवर्ग की भूमिका निर्णायक रही थी, जिसके द्वारा भारतीय उपमहाद्वीप की एकता और स्वतंत्रता प्राप्ति करने के उपाय प्राप्त हुए। तो आप इन सभी चीज़ों को ध्यान रखें, ये आपके आंसर राइटिंग में आपकी काफ़ी मदद करेगा। एक तरह से ये एक की पॉइंट है, कह सकते हैं कि आप अपने आंसर जो लिखेंगे उसके शब्दों की सीमा को ये सभी चीज़ों को मतलब सम्मिलित करते हुए बढ़ा सकते हैं। यानी कि अगर आपको लगे कि शब्द कम पड़ रहे हैं तो एक अच्छा आंसर लिखने के लिए आप अपने शब्दों की सीमा को बढ़ा सकते हैं इसका प्रयोग करते हुए। आइए आगे देखते हैं अब। और फिर हम अपने आंसर में इस प्रश्न का आंसर लिखते वक्त ये भी शामिल कर सकते हैं कि इस दौरान इसके दूसरे चरण में भी बिहार की भूमिका अग्रणी रही। भारत में पहली बार सत्याग्रह का जन आंदोलन के रूप में गांधी जी ने पहली बार चंपारण में प्रयोग किया था। इसके बाद खिलाफत आंदोलन, असहयोग आंदोलन, होम रूल आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन और भारत छोड़ो आंदोलन का विधिवत तरीके से देश तथा बिहार की जनता द्वारा किया गया, जिसमें बिहार की जनता भी लगातार सक्रिय रूप से बने हुए थे। और इस दौरान एक सबसे बड़ी बात यह थी कि इसके आरंभिक काल में बिहार को एक पृथक पहचान की चेतना मिली, जिस भावना के कारण इस क्षेत्र को बंगाल से अलग होने और एक अलग प्रांत बनाने में योगदान मिला। अब यहाँ पे बात आती है कि बिहार और बंगाल का जो बंटवारा हुआ था, ये काफ़ी मतलब चर्चे में था। इसका एक अलग से मैं वीडियो लाऊंगा मेंस का, तो वो आप वहाँ पे देखेंगे। अब यहाँ पर मैं आपसे एक प्रश्न पूछता हूँ कि मतलब कि बिहार बंगाल से अलग कब हुआ था, मतलब कब पृथक होकर एक नया प्रांत बना था, ये बताइए। अगर आप इसे लिखना चाहें, मतलब कह सकते हैं कि यहाँ पे मैं कमेंट में लिखने आपको नहीं बोल रहा, मतलब कि अगर ये आपसे प्रश्न पूछा जाए कि मतलब कि बंगाल का जो मतलब विभाजन हुआ था, बंगाल विभाजन, इसके बारे में आप डिटेल में समझाएं, तो ये मतलब काफ़ी अच्छा हो जाएगा आप आपके लिए कि मतलब यहाँ से आप बहुत सारी चीज़ें को सीख पाएंगे जो आपके प्री में एग्जाम में भी आपको काफ़ी मदद करेगा। तो ऐसा नहीं है कि ये जो मेंस का जो वीडियो आता है सिर्फ आपके मेंस एग्जाम के लिए ही उपयोगी है, बल्कि यहाँ से जो छोटे छोटे फैक्ट हैं वो आपको प्री एग्जाम में भी काफ़ी मदद करेगा। तो बंगाल विभाजन के बारे में मैं आपको एक मेंस का वीडियो जरूर लाऊंगा, जल्द लाऊंगा। अब यहाँ पे इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में बताइए कि बंगाल विभाजन कब हुआ था, मतलब कि किस वर्ष है बिहार एक अलग प्रांत बना था बंगाल से विभाजित होकर, ये मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको सड़सठवीं बीपीएससी प्रारंभिक परीक्षा paid group के बारे में बता दूं। इस चैनल के माध्यम से सड़सठवीं बीपीएससी परीक्षा के लिए, प्री परीक्षा के लिए एक्चुअली में Test series लाया जाता है। यहाँ पर आपको ये जो ग्रुप है ये 31 दिसंबर 2021 तक वैलिड है। इस ग्रुप में आपको Test series के अलावा जो भी महत्वपूर्ण pdf होंगे प्री एग्जाम के दृष्टिकोण से, वो सभी चीज़ें प्रोवाइड की जाती है। जैसे कि यहाँ पर आपको मंथली कर्रेंट अफेयर्स मिलेगा और सभी जो भी प्रश्न आपको Test series हो गया, कर्रेंट अफेयर्स हो गया, सभी चीज़ों का जो आपको प्रश्न मिलेगा सभी का आपको विश्लेषण भी देखने को मिलेगा। जैसे कि आपका सेट होगा, या फुल लेंथ सेट होगा, 150 प्रश्न होंगे, लगभग सभी प्रश्नों का आपको विश्लेषण मिलेगा, जहाँ से आप इसको टेस्ट भी देख सकते हैं और इसके बारे में डिटेल में आप पढ़ भी सकते हैं। यानी कि आप इसको अगर ज्वाइन करते हैं तो आपकी मतलब तैयारी काफ़ी अच्छी हो जाएगी। और इसके अलावा यहाँ पर आपको बिहार जीके के महत्वपूर्ण दो pdf है वो आपको दिया जाएगा और पिछले वर्ष के कर्रेंट अफेयर्स मिलेंगे और जो भी मतलब कि बिहार के बिहार से रिलेटेड जो भी महत्वपूर्ण pdf होंगे वो दिया जाएगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मिलेगा और भी बहुत सारे मटेरियल हैं, स्टडी मटेरियल जो कि आपको paid group के अंतर्गत प्रोवाइड किया जाएगा। अगर आप इससे ज्वाइन करना चाहते हैं, ज्वाइन करने के इच्छुक हैं, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक whatsapp number दिया गया है, आप उस whatsapp number पर हमें मैसेज करके इसके बारे में डिटेल इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। तो अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो मैसेज जरूर कीजिएगा। चलिए वीडियो में अब आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर इसी प्रश्न में प्लासी का युद्ध का चर्चा किया जाएगा, क्योंकि ये भी ब्रिटिश विरोधी संघर्ष के दौरान ही घटित हुआ था। तो प्लासी का युद्ध जो हुआ था ये 23 जून सत्रह सौ सत्तावन को मुर्शिदाबाद के दक्षिण में 22 मील दूर नादिया जिले में गंगा नदी के किनारे प्लासी नामक स्थान में हुआ था, जो कि इस चरण की आरंभिक लड़ाई थी एक तरह से। और सत्रह सौ सत्तावन की इस प्लासी की लड़ाई के बाद बंगाल का नवाब मीर जाफर को बनाया गया था, जिस कारण वहाँ के जमींदार में व्यापक असंतोष की भावना उत्पन्न हुआ था, जिस कारण विभिन्न लोगों द्वारा नए नवाब और उसके अंग्रेजी सहयोगियों का विरोध भी किया गया और उनका, उनका साथ एक फ्रांसीसी सैलानी जॉन लॉ ने भी दिया था। इस विरोध का दमन सर आयरकूट और उसके बाद रॉबर्ट क्लाइव द्वारा किया गया और इसके बाद मीर जाफर ने भी इसके खिलाफ मतलब कि सैनिक उपाय किए थे। ये सभी घटनाएं जो थी ये ब्रिटिश विरोधी संघर्ष के दौरान पहले चरण की घटनाएं थी। इसे मैंने प्रश्न के अंत में इसलिए शामिल किया है क्योंकि आप यहाँ पे देख सकते हैं प्रश्न के अंत के अंत में जो दूसरा सेक्शन है यह है कि यह किस प्रकार मीर कासिम और अंग्रेजों के बीच मतभेद का कारण बना, इसी वजह से इसको मतलब पीछे शामिल किया गया है। अब यहाँ पे बात आई है प्लासी का युद्ध का, तो प्लासी का युद्ध से भी कई बार बहुत सारे प्रश्न में आपको आंसर राइटिंग करने में काफ़ी मतलब हेल्प मिलेगा। तो प्लासी का युद्ध का एक सेपरेट वीडियो जल्द आएगा चैनल पर, इंतजार कीजिए, उसके बारे में वहाँ पर डिटेल में आपको बताऊँगा।
ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इसके बाद मीर जाफ़र ने सैनिक उपाय किए और इसके पश्चात मीर जाफ़र की सत्ता धीरे धीरे सुदृढ़ होती गई और इसके बदले में मीर जाफ़र ने अंग्रेज़ों को बिहार में शौर्य का व्यापार का एकाधिकार प्रदान किया। इन सभी के पश्चात मार्च सत्रह सौ उनसठ में मुगल शाहजादा अली गौहर ने बिहार पर चढ़ाई किया था। अली गौहर का यह अभियान बिहार में पहला अभियान था, जिनमें उनका सहयोग जॉन लॉ ने किया था, मगर इस चरण में रॉबर्ट क्लाइव ने उसे बिहार से भागने पर मजबूर कर दिया। इसी दौरान मुगल सम्राट आलमगीर द्वितीय की मृत्यु हो जाने के कारण अली गौहर ने खुद को सम्राट घोषित कर दिया और शाह आलम द्वितीय की उपाधि धारण कर गद्दी पर बैठ गया। और फिर उसका विरोध मुगल दरबार के शक्तिशाली वजीर और आदि लोगों द्वारा निरंतर किया गया। इन सभी के पश्चात शाह आलम द्वितीय को दिल्ली में प्रवेश नहीं करने दिया गया। इस समय में शाह आलम द्वितीय अवध और बिहार के क्षेत्र में कुछ सप्ताह तक रहा था और इसके बाद पुनः 1760 में बिहार पर चढ़ाई कर दिया, जिसे राजा राम नारायण ने रोकने की कोशिश की मगर पराजित हो गया। फिर जॉन लॉ ने उनका साथ दिया और एक बड़ी सेना के साथ पटना का घेरा डाला, लेकिन मेजर बॉक्स ने उस समय कार्रवाई करके शाह आलम द्वितीय को बिहार से वापस लौटने में मजबूर कर दिया। पुनः 1761 में शाह आलम द्वितीय का तीसरा अभियान शुरू हुआ और इस बार वह अंग्रेजों के हाथों पराजित हो गया और उसके पश्चात जॉन लो बंदी बना लिया गया और शाह आलम द्वितीय ने अंग्रेजों का संरक्षण स्वीकार कर लिया, जिसके बाद पटना में शाह आलम द्वितीय का विधिवत राज्याभिषेक 1761 में अंग्रेजों के सहयोग से किया गया, जिसमें बंगाल के तत्कालीन नवाब मीर कासिम भी उसके दरबार में थे। और इस प्रकार आरंभिक संघर्षों में अंग्रेज विजयी रहे थे, लेकिन फिर भी अंग्रेजों के विरुद्ध असंतोष बना रहा और उनकी सत्ता पूरी तरह सुदृढ़ नहीं हो पाई। मीर कासिम और अंग्रेजों के बीच मतभेद प्रारंभ हुआ और यह निरंतर बढ़ता गया और यही बक्सर की लड़ाई सत्रह सौ चौंसठ में जो लड़ी गई थी, इसकी पृष्ठभूमि बनी। तो इन सभी चीज़ों का आप ध्यान रखें। यहाँ पे बात आई थी बक्सर की लड़ाई का, तो बक्सर की लड़ाई के बारे में मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा। हालांकि बक्सर की लड़ाई भी ब्रिटिश विरोधी संघर्ष के दौरान ही घटित हुआ था, उसे भी आप अपने इस आंसर में शामिल कर सकते हैं, जिससे आपका आंसर काफ़ी अच्छा बनेगा। और यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि अगर आप इस वीडियो का pdf फाइल चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करें। लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप उस लिंक पर क्लिक करके उसे ज्वाइन कर सकते हैं। लगभग साढ़े चार हज़ार लोग उसे ज्वाइन कर चुके हैं ऑलरेडी। तो अगर आप भी bpsc mains की तैयारी में मतलब लगे हुए हैं तो जरूर ज्वाइन कीजिए, इससे आपका जरूर फायदा होगा। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। ये वीडियो आपको कैसा लगा, अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए धन्यवाद।